आज हम आये हैं भारत का नहीं एसिया का सबसे लंबा से टरेट प्रॉजेक्ट पे जैसे कि आप देख पाएंगे वीडियो के माद्रम से इतना लंबा सब्रेट बना आचे में कहीं यह नहीं बना हुआ है जो कि यह बनके तयार हो जा एका और दिसम्भा Tag 25 तक जैसे कि आप वीडियो के माद्दम से देख पाएंगे यहां पर अभी काम चल ला है इसका काम कर रही है एलेंटी जियो इस्ट्रेक्षर है इसका क्लाइंट इरकॉन है अब फेंड एस्टिया में कहीं भी लगभाग शोतीस से 35 क्लोमीटर का रेलबेस अप्रज बना हुआ है जो कि भारत में बनने जा रहा है और भारत के अंदर भारत के सेंटर पॉइंट कटमी में जो कि मदप्यदेश में इस्टिफ है जिसका काम एलेंटी जियो क्लाब होने वाणा है कि देश को लाव होने वाला दैन। इस Just कि आप है काम लगबर 80% एक यहां पर देख सकते हैं। sports देखते हैं कि अदय UM you चूका है और है है पे अभी घाना का अरैक्शन हो रही है और यह कि है अपलाइन जो ए शिंग्रोलि टू बीना अध्याओ देखेंगे डाउन लाएज देखने को सत मीन है डाउन डेख सकते हैं वहाँ पेर काम चल दाए है और आंगे काम हो रहा है अभी यहां पर काम नहीं चला है यह अपलाइन अपलाइन में अभी आल्मोस्ट 80% काम कंप्लेट हो चुका है सामने आप क्रेन देख सकते हैं और जिस एरिया पे हम हैं अभी यह है कैलवारा और आप एक सामने ब्रिच देख रहे हैं वह है मर्द परिष्टा सबसे उंचा प्लाइ ओवर जैसा कि आप सामने वीडियो के मादम से देख पा रहे होंगे ट्रैक के उपर बना हुआ है जो कि शागरपुल के उपर बना हुआ है इसकी करीब रंबाई साड़े तीन चार किलोमेटर होने बाली है अब के जर्ज परजक्ट ठीक उस ब्रज की नीचे से निकलेगा उसके नीचे है यह रेलवे ट्रैकन मिलेगा आपको और उसके नीचे एक सेटी बिर्ज है जो प्रेंट कटने जे लेके होंगे वो आसानी से समझ पा रहे होंगे जो आप सामें प्रेंट देख रहे हैं वो ये ग्लाडर को उपा रखने के लिए लगाई गई है वहां पर देख सकते हैं ग्लाडर नीचे रखा हुआ है उसको उपार सिप्ट करना है इसके उपार